मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe हम लोग से स्वागत करती हूँ। तो एकादशी के व्रत में क्या आप sendha namak खा सकते हैं या नहीं खा सकते, इस वीडियो में आपको दी जाएगी पूरी जानकारी। तो देवउठनी एकादशी जो कि आज 4 नवंबर 2022 को है, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवउठनी एकादशी आती है, जो दिवाली के बाद में जो पहली एकादशी वो देवउठनी एकादशी ही आती है। साथ ही साथ आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि एकादशी के व्रत में sendha namak क्यों नहीं खाते हैं। किसी भी व्रत में हमें नमक का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि बिना नमक का व्रत वो ज़्यादा फलदायी रहता है और हमारे शास्त्रों में जो बताया गया है कि नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता देती हूँ कि काफ़ी लोग ये मानते हैं कि sendha namak व्रत में खा सकते हैं, जैसे कुछ भी बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं, आलू की सब्जी बनाते हैं या सिंगाड़े की या साबूदाने की, कुट्टू के आटे की, किसी भी चीज़ की बनाते हैं तो उसमें नमक का प्रयोग ना करें। तो फिर काफ़ी लोग मुझे कमेंट करके पूछते हैं कि मैम हम क्या बनाकर खाएं, तो आप व्रत का मीठा भोजन बनाकर खा सकते हैं। काफ़ी लोग होते हैं जो गुरुवार के व्रत में आपने देखा होगा कि मीठा भोजन ही बनाते हैं, लेकिन व्रत के अंदर व्रत और उपवास दोनों में डिफरेंस होता है। व्रत में एक समय भोजन किया जाता है यानी अन्न का सेवन किया जाता है, लेकिन जो उपवास करते हैं तो देवउठनी एकादशी का उपवास किया जाता है। उपवास के दौरान आप नमक का सेवन बिल्कुल भी ना करें। उपवास में एक समय फलाहार किया जाता है और काफ़ी लोगों का मानना तो यह भी रहता है कि अगर व्रत किया जाए पूर्ण श्रद्धा से तो कुछ भी नहीं खाना है। अगर आप चाय, दूध, इन सब चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर दूसरी चीज़ जैसे जो पीने वाली चीज़ें होती हैं, काफ़ी लोग उसी पे ही व्रत करते हैं। कुछ लोग खाने की चीज़ें जैसे फलाहार बनाकर खाते हैं, काफ़ी लोग फ्रूट पे करते हैं। तो जैसा आपकी जैसी श्रद्धा है उस हिसाब से करना चाहिए, लेकिन मैं आपको ये सलाह नहीं देती हूँ कि आप नमक का प्रयोग बिल्कुल ना करें। तो कई दीदी मुझे कमेंट करके बोलती है कि हमारा ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, तो उस जगह पे आप sendha namak का प्रयोग कर सकते हैं। तो एकादशी के उपवास में आप नमक का प्रयोग ना करें, लेकिन एकादशी का काफ़ी लोग जो कर नहीं सकते हैं वो व्रत भी कर सकते हैं। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल भी कंजूसी ना बरतें। हरे कृष्णा।